हे गाइस, वेलकम और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ गोल गले का एक सुंदर सा डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। इसे बनाने के लिए मैंने फ्यूज़ पेपर लिया है जिसकी चौड़ाई है छः इंच और लंबाई दस इंच। अब हम यहाँ पर एक गोल गला ड्रॉ करेंगे। तो इस गले की चौड़ाई मैंने तीन इंच ली है और लंबाई साढ़े सात इंच। इस गले की लंबाई और चौड़ाई आप अपनी मेजरमेंट्स के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब इसके चारों तरफ हमें एक 2.5 इंच चौड़ा बॉर्डर ड्रॉ करना है, जिसके लिए मैंने थोड़ी-थोड़ी दूरी पर ये निशान लगा लिए हैं और अब इन निशानों को हम आपस में जोड़ देंगे। और इस तरह से मैंने ये गला ड्रॉ कर लिया है। अब एक कपड़े के ऊपर हमें इस गले को इस तरह से रखना है और इसके ऊपर प्रेस करके इसको अच्छे से चिपका लेना है। अब इसका एक्स्ट्रा कपड़ा हम साइड से काट लेंगे। अब इसको बीच में से फोल्ड करके सेंटर में एक क्रीज बना लेंगे और अब इस क्रीज के ऊपर हम चौक से एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब इस तरह से हमें एक इंची टेप की चौड़ाई जितनी दूरी पर इस तरह लाइंस ड्रॉ करते जाना है। सभी लाइंस के बीच में एक एक इंच का ही गैप है, तो यहाँ पर मैंने इंची टेप की चौड़ाई जितना ही गैप ले लिया है। अब इस तरीके से इसको मैं फोल्ड करके टैप कर दूँगी तो ये निशान दूसरी तरफ भी ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर लाइंस ड्रॉ कर ली हैं। ये देखिए, इस तरह से लाइंस ड्रॉ करने के बाद हमें एक गोटा लेना है। ये बिल्कुल बारीक वाला गोल्डन कलर का गोटा है। आप अपनी पसंद के कलर में ये गोटा थोड़ी ज़्यादा चौड़ाई में भी ले सकते हैं। तो इस तरह जो मैंने चौक से लाइंस ड्रॉ की थी उनके ऊपर मैंने इस गोटे को अटैच कर लिया है। ये देखिए, यहाँ पर आप गोटे की जगह एंकर थ्रेड से भी सीधी सीधी लाइंस लगा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको ये लाइंस रॉन्ग साइड पर ड्रॉ करनी होंगी। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सभी गोटे की लाइंस को अच्छे से अटैच कर लिया। अब इसके ऊपर मुझे बीड्स वाली Lace अटैच करनी है, जिसके लिए मैं इस प्रेशर फुट को हटा दूंगी और सिंगल प्रेशर फुट यहाँ पर अटैच कर दूंगी। तो इस तरह से हम इसको खोल देंगे और निकाल देंगे इस प्रेशर फुट को, और इसकी जगह पर ये सिंगल प्रेशर फुट आसानी से इसके ऊपर अटैच कर देंगे। किसी भी मशीन में प्रेशर फुट इसी तरीके से बदला जाता है। अब इसके ऊपर हम ये बीड्स वाली Lace इस तरह अटैच करेंगे। ये देखिए, बीड्स वाली साइड मैं अंदर की तरफ रख रही हूँ और Lace की किनारी मैंने बाहर की तरफ रखी है। और इसके साथ साथ बिल्कुल सफाई से हमें सिलाई लगानी है। इस तरह की बीड्स वाली Lace अटैच करने के लिए आपको सिंगल प्रेशर फुट की ही ज़रूरत पड़ती है। तो ये देखिए, यहाँ से मैंने एक बीड निकालकर इसका धागा Lace के ऊपर ही लपेट दिया था, जिससे कि आगे बीड्स नहीं निकलेंगे इसमें से। अब ये देखिए, मैंने इस तरह से Lace को पलट दिया है और अब हम kurti की रॉन्ग साइड पर इस गले को उल्टा करके रखेंगे इस तरह से। और अब जो हमने यहाँ पर गला ड्रॉ किया था उसके ऊपर ऊपर सिलाई लगा देंगे।
ये देखिए। तो इस तरह से सिलाई लगाने के बाद हम इसके अंदर से एक्स्ट्रा कपड़े को काट देंगे। बिल्कुल थोड़ा सा मार्जिन मैंने रखा है और बाकी सारा कपड़ा काट दिया। अब इसके बीच में हम छोटे छोटे कट्स लगाएंगे। कट्स लगाते हुए इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि जो हमने सिलाई लगाई थी वो ना कटने पाए। अब हम इसको पलटकर सीधी तरफ फोल्ड कर देंगे और अब हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, अब यहाँ पर आप गोल्डन गोटे की जगह सिल्वर गोटे का इस्तेमाल कर सकते हैं और गोल्डन बीड्स वाली Lace की जगह वाइट बीड्स वाली Lace का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से गले का ये डिज़ाइन हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के रेगुलर अपडेट सबसे पहले मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.